जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे। मेरे चैनल learning with siya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम चार नंबर के ठाकुर जी के लिए बहुत ही प्यारी सी नवरात्रि में पहनाने के लिए एक ड्रेस बनाएँगे। ड्रेस हम देखिए चुनरी प्रिंट के फैब्रिक से बना रहे हैं और net के फैब्रिक से बना रहे हैं। ये चुनरी प्रिंट का फैब्रिक हमने कोटा डोरिया का लिया है और इसके लिए बेस हमने कट कर लिया है। चार नंबर के ठाकुर जी के लिए हमें आठ इंची का बेस चाहिए होता है, लेकिन हमने एक इंची कम सात इंची का कट किया है, क्योंकि थोड़ा सा हमारा जो फ्रिल है ना वो बाहर की तरफ निकलेगी तो हमारा बेस बढ़ जाएगा। और जो कमर की गोलाई है ना वो भी कट कर लिया है, वो हमने पौने इंची ली है, पौने इंची के व्यास में। सबसे पहले हमें इसको अस्तर हमने सेंटून का कट कर लिया है, पेस्टिंग बुकरम पर सेंटून इसको चिपका करके सेंटून के फैब्रिक को। अब इसमें हमें चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है पहले, और सिलाई लगाने के बाद में हमें क्या करना है, ये जो एक्स्ट्रा अस्तर है ना उसको हमें कट करके निकाल देना है। अस्तर हम थोड़ा सा बड़ा काटते हैं क्योंकि अस्तर थोड़ा बड़ा होता है ना तो एडजस्ट हो जाता है, वरना थोड़ा सा भी दर्द और खिसका तो आपको दिक्कत हो जाएगी। अब इसे हम गोलाई में चारों तरफ इसके अंदर के गोले में सिलाई लगाने के बाद में हमें इसे साइड से भी सिलाई लगा देनी है। अब इसे हम फोल्ड करेंगे सेंटर से, और देखिए इस तरीके से हमने सेंटर पे एक मार्क किया हुआ है। अब या तो इसे चार तह करके आप हाफ हाफ में ऐसे इस तरीके से फोल्ड करके निशान लगा लीजिए, लेकिन मैं हाफ हाफ नहीं कर रही हूँ। एक हिस्सा मैं हाफ से थोड़ा कम बना रही हूँ और एक हिस्से में हाफ से थोड़ा ज़्यादा, तो मैं इस तरीके से थोड़ा सा तिरछा करके निशान लगा रही हूँ। ये देखिए दोनों तरफ हम निशान लगा लेते हैं। अब ये हमारे इसके घेर के तीन भाग हो गए, एक ये सेंटर का है, दो ऊपर ये साइड के हो गए। तो अब इसमें हमें दोनों में अलग-अलग तरीके के फैब्रिक यूज़ करने हैं। सेंटर में हम चुनरी प्रिंट का फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं। इसके लिए हमने चार इंची चौड़ी और हमने बयालीस इंची का जो हमारा बयालीस इंची लंबी हमने दो पट्टियाँ कट कर ली हैं। ये देखिए चार इंची ये चौड़ी हैं और बयालीस इंची लंबी हैं। तो इन पट्टियों का हम क्या करेंगे, पहले इसे पहले इसे हम टिश्यू टेप से लॉक कर लेते हैं डायामीटर को, और टिश्यू टेप से लॉक करने के बाद हम पट्टियों का एक ही इसके घेर बनाएँगे। तो पहले टिश्यू टेप से लॉक कर लें। अब हमें ये पट्टी में पहले फोल्ड करके सिलाई लगा लेते हैं ताकि ये सधी रहे, आगे पीछे ना भागे। और सिलाई लगाने के बाद में हम इसे इसमें घेर बनाएँगे।
दोनों पट्टियों में हमने सिलाई लगा ली है। अब इसका हम घेर बनाएँगे। इससे पहले हमें जो ये डायामीटर है, डायामीटर की ये जो चौड़ाई है ना, ये तीन मीटर है, तीन इंची है सॉरी। तो डेढ़ इंची पे हम पूरे घेरे में निशान लगा लेंगे। एक फ्रिल हमारी डेढ़ इंची पर आएगी पहली फ्रिल, उसके बाद दूसरी फ्रिल हम कमर की गोलाई के साथ अटैच करेंगे। तो पहले हम डेढ़ इंची पर पूरे घेरे में निशान लगा लेते हैं। अब हम फ्रिल बनाएँगे। पहली फ्रिल हमें ये जो निशान हमारा दिखाई दे रहा है, इस निशान के बराबर में बनाएँगे। जितनी हमें नाप लेंगे, नीचे से कितना आ रहा है, आठ या नौ इंची के करीब आ रहा है, तो उतने में हमें इसे फ्रिल को तैयार करना है। और हाँ दोस्तों, छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए मेहमान आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए। उसके बाद जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आगे आने वाले सारे वीडियो आपको यदि देखना चाहते हैं तो ऑल पर क्लिक करना पड़ेगा। और हाँ, इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम हैंडल है learning with Siya, वहाँ पर मुझे आप फॉलो भी कर सकते हैं। अब इस फ्रिल को हम इस निशान पर, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक इसको टक करेंगे। ये देखिए, इसमें हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस इसको आराम से निशान के ऊपर रखिए और सिलाई लगा दीजिए। एक पट्टी का घेर हमने थोड़ा फैला हुआ बनाया, दूसरी पट्टी का घेर हमें कमर की गोलाई के बराबर बनाना है और कमर की गोलाई भी हमारी बहुत कम है, मुश्किल से दो इंची, तो दो इंच के अंदर ही हमें ये पूरी प्लेट्स डाल करके और घेर तैयार करना है। अब इस घेर को हम कमर की गोलाई के साथ में यहाँ से यहाँ तक अटैच कर देते हैं। साइड से सिलाई ज़रूर लगाएँ, वरना घेर वो उठा उठा रहेगा, बैलेंस नहीं होगा। तो दोनों साइड से दबाना बहुत ज़रूरी है। ढाई इंची चौड़ी और हमने बयालीस इंची लंबी हमने नेट की पट्टियाँ कट की हैं, ये चार पट्टियाँ हमने कट की है। अब इसमें हम जो हमारे पीछे का दो तिहाई भाग रह गया उसमें हम ये फ्रिल बना करके लगाएंगे। सेम इसी तरीके से लगाएंगे जैसे हमने रेड लगाई है। पहले हम नीचे वाली फ्रिल तैयार करते हैं, तो उसको नीचे वाले जो निशान हमने डेढ़ इंची पर लगाया उस पर टक करेंगे। उसके बाद फिर कमर की गोलाई के बराबर हम ऊपर वाली फ्रिल तैयार करेंगे, तो ऊपर वाली फ्रिल को हम कमर की गोलाई के साथ अटैच कर देंगे। इतना काम कर लेते हैं।
ये फ्रिल हमने तैयार कर ली। अब ये बड़ी वाली फ्रिल को हम ये पहले बाहर की साइड लगाएँगे, साइड से थोड़ा सा मोड़ेंगे और रेड वाली फ्रिल के साइड में थोड़ा सा रखेंगे और ये जो निशान हमारा बना हुआ है उस निशान के सारे सारे लगाएँगे और ये जो बीच में से कट है ना उसे यहाँ से काट देंगे या पहले पूरे लगा लेते हैं, उसके बाद में लगाने के बाद में से कट कर देंगे। और ये मैंने ऊपर की दोनों अलग अलग बना ली हैं, तो एक को इस साइड लगाएँगे, एक को दूसरी साइड लगाएँगे। तो इस तरीके से ये हम तीनों फ्रिल पहले अटक कर लेते हैं इसमें। अभी छोटी फ्रिल को भी लगा लेते हैं कमर की गोलाई के साथ में। जैसे हमने रेड वाली फ्रिल को अटैच किया उसी तरीके से इसको भी कमर की गोलाई के साथ अटैच कर लेते हैं। ये किनारे किनारे भी सिलाई लगा देंगे। एक साइड हमने लगा ली, दूसरी साइड भी लगा देते हैं। दोनों साइड फ्रिल लगाने के बाद में टिश्यू टेप लगा देते हैं दोनों साइड में। ये देखिए, टिश्यू टेप लगाने के बाद में हमें कमर में नीफा लगाना है। अब नीफा लगा लेते हैं। देखिए, नीफा हम अलग से बना, आपको लगाना बताते हैं। नीफा हमेशा हमें तिरछे कपड़े का लगाते हैं या आड़े कपड़े का लगाते हैं, तभी इसमें खिंचाव आता है और फिनिशिंग आती है। यदि आप देखिए, ये कपड़ा है, जैसे मैं फैब्रिक आपको दिखाती हूँ। ये फैब्रिक हमारा देखिए ये कन्नी की साइड में ना खड़ा रहता है। यदि इस साइड से आप कभी भी नीफा लगाएंगे आपकी फिनिशिंग नहीं आएगी, आप कितनी भी कोशिश कर लेना लेकिन नहीं आएगी। यदि इसे हम आड़ी तरफ से लगाते हैं तो हल्का सा खींच करके लगाते हैं तो ठीक है, फिनिशिंग आ जाएगी, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। लेकिन यदि हम तिरछा कट करते हैं इसी को, तिकोना कट करके और उसी पट की पट्टी और ये भी कट करके लगाते हैं नीफा, तो इस और खींच करके लगाना होता है इसे थोड़ा सा, तो इसमें फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। तो हमसे बहुत से लोग पूछते हैं मैम कि हमारे नीफे में फिनिशिंग नहीं आती, उसका रीज़न यही रहता है कि आप कपड़ा खड़ा काटते हैं। तो इसके देखिए नोक काट के और इसको हमें आधा इंची अंदर की साइड मोड़ना है और मोड़ने के बाद इसे डबल करेंगे। आप सिंगल का भी लगा सकते हैं, मोटा फैब्रिक है तो आप सिंगल कपड़े का भी निफा लगा सकते हैं। डबल किया हमने और डबल करने के बाद में इसे उल्टी साइड से ऐसे थोड़ा हल्का सा खींचते हुए टक करेंगे। स्टार्टिंग में आप डबल स्टिच करके इसे लॉक करिए, वरना टाँका खुल जाता है डोरी खींचने के साथ ही। तो इसको देखिए हल्का सा बल दे करके हल्का सा खींचेंगे और खींचते हुए सिलाई करते जाएंगे, हल्का हल्का खींचते जाएंगे, सिलाई करते जाएंगे। इस तरीके से हमें इस पट्टी को पूरी गोलाई में लगाना है।
अब इसे हम पलटेंगे और पलटने के बाद में ये हमने आधा इंची फैब्रिक है ना, देखिए कट करने से के बाद में आधा इंची छोड़ दिया। इसे अंदर मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद में डोरी को रखेंगे और डोरी को रखने के बाद में इसे फोल्ड करेंगे इस तरीके से। और ये फोल्ड हमें इतना करना होता है जहाँ हमारी सिलाई होती है ना कमर की, वो सिलाई हमारी ढक जाए ताकि ये ना उससे फिनिशिंग अच्छी नज़र आएगी। तो जैसे देखिए अब इस डोरी को रखते हुए डोरी को बचाना है, हमें सिलाई डोरी के ऊपर नहीं आनी चाहिए और ये बिल्कुल किनारे किनारे हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए हमारा नेफा बन गया है, डोरी मूव कर रही है और बहुत ही अच्छा फिनिशिंग का बना है। तो घेर हमारा कंप्लीट हो गया, इसका डेकोरेशन भी करेंगे हम, लेकिन डेकोरेशन थोड़ा बाद में करेंगे। पहले चोली बना लेते हैं हम इसकी। चोली के लिए हमने ढाई इंची चौड़ा और बारह इंची लंबाई में फैब्रिक लिया है और इसे हमें दोनों साइड से सिल करके और इसे देखिए पलट लेना है हमें। और लंबाई में एक अच्छी सिलाई लगा लेंगे और सिलाई लगाने के बाद में इसे इसी, इसी सिलाई की जगह पर गोटे से या टिश्यू टेप से लॉक कर लेंगे। इसे हम टिश्यू टिश्यू टेप से लॉक कर लेते हैं। ये देखिए, लॉक करने के बाद इसके दो पीस करेंगे। दो पीस में कट करके इसमें जो जहाँ से हमने कट किया है उस साइड से हमें देखिए सेंटर से ये यहाँ से ये मुड़ी हुई साइड है और ये जहाँ से हमने कट किया वहाँ से यहाँ जहाँ पे हमने गोटा नहीं लगाया वहाँ पे आधा इंची से लेकर के दो इंच तक ये सिलाई लगा लेंगे। और सिलाई लगाने के बाद ये फैला करके बीच में भी सिलाई लगा देंगे। अब इसे हमें सेंटर में रखना है, रेड वाली साइड में। ये सेंटर में रख के इसको और ये कमर की गोलाई के साथ इसे अटैच कर देना है। चोली हमारी ये फिट हो गई है और ये ड्रेस हमारी बन गई है। इसका डेकोरेशन कर लेते हैं। डेकोरेशन में देखिए हमने ये स्टोन चेन लगा दी है कमर की सिलाई के ऊपर। इससे थोड़ा सा गेटअप भी आ जाता है और फिनिशिंग भी आ जाती है। अब ये मैंने छोटे छोटे देखिए फ्लावर्स लिए हैं। ये देखिए छोटे छोटे फ्लावर्स वाली बूटियां हैं एक एक स्टोन के। इनको मैं बीच में जगह जगह येलो पर लगा दूंगी, रेड कलर के। बहुत प्यारे लग रहे हैं। सिंपल सी ड्रेस बनी है लेकिन बहुत प्यारी लग रही है, क्योंकि गर्मियों में ज़्यादा भारी भरकम ड्रेस तो नहीं पहनाई जाती ठाकुर जी को। तो इनको हम ग्लू स्टिक की मदद से, हॉट ग्लू की मदद से इनको चिपका देंगे।
अपनी मर्ज़ी के हिसाब से आप चिपका सकते हो कहीं भी। तो इनको लगा देते हैं, इससे पोशाक में चार चाँद लग गए। देखिए बहुत प्यारी लगने लगी ड्रेस। नीचे की साइड भी इसी तरीके से लगा देंगे। ये देखिए, ये ड्रेस हमारी बन गई। इसके लिए पगड़ी भी बना लेते हैं। पगड़ी हम सिंपल ही बनाएँगे, ज़्यादा इसमें कुछ में पगड़ी में भी नहीं कुछ करेंगे हम भारी भरकम। ये देखिए, हमने पगड़ी बना ली। बहुत ही सिंपल और बहुत प्यारी सी पगड़ी है, बिल्कुल चाचा चौधरी स्टाइल की। बहुत सुंदर लग रही है ये पगड़ी। चार नंबर के ठाकुर जी तो नहीं है मेरे पास जो आपको बना करके दिखा पाती। तो देखिए, बहुत सुंदर लग रही है ये ड्रेस, यूनिक लग रही है बिल्कुल। दोस्तों, आपको कैसी लग रही है, पसंद आ रही है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए राधे राधे।
तो लाइक शेयर।